वीडियो हमने केवल लिंक हैश सेट जितने भी थे कॉन्सेप्ट कलेक्शन रिलेटेड, उसमें केवल स्ट्रिंग इंटीजर इसी से हमने जो भी ऑपरेशन परफॉर्म किए थे। आज की हम जो ऑपरेशन करने वाले हैं वो एक रियल ऑब्जेक्ट लाइक स्टूडेंट के क्लास क्रिएट करेंगे, उसको लिस्ट के अंदर डालेंगे, उस पर बेसिक ऑपरेशन परफॉर्म कराएंगे। ओके, तो इसके होल सिनेरियो को समझाने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर एक नॉर्मल से मैंने जावा को प्रोजेक्ट क्रिएट कर रखा है और यहाँ से एक पैकेज है, इसी पैकेज पर मैं राइट क्लिक करूँगा और यहाँ से सबसे पहले एक क्लास को क्रिएट करूँगा और उस क्लास को मैं यूज करूँगा कलेक्शन में, I mean LinkedHashSet में। ओके, तो सबसे पहले वो क्लास को क्रिएट करता हूँ, मैं सिंपली क्लास का नाम दे देता हूँ यहाँ से स्टूडेंट। ओके, तो ये हमारा क्लास हो गया स्टूडेंट और इसके अंदर मैं कुछ वेरिएबल को डिक्लेयर करता हूँ। ओके, और इस वेरिएबल को मैं एज ए प्राइवेट लेता हूँ, प्राइवेट, और यहाँ पर सिंपली मैं लेता हूँ इंट और इंट में लेता हूँ सिंपली आईडी एंड अगेन लिखता हूँ यहाँ पे प्राइवेट और यहाँ पर स्ट्रिंग टाइप का लेता हूँ डाटा और इसके अंदर मैं नेम को स्टोर करूँगा। अगर मैं यहाँ पर variable as a private declare करता हूँ और यहाँ से डबल लेता हूँ और सिंपली इसको एज ए वेरिएबल फीस देता हूँ। ओके, अब जब भी रियल टाइम पे आप काम करोगे तो वहाँ पे मोस्ट ऑफ टाइम हम जो वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं प्राइवेट ही करते हैं। और प्राइवेट क्यों डिक्लेयर करते हैं, इसके लिए आपको एक्सेस मॉडिफायर की पूरी कॉन्सेप्ट को पता होना चाहिए कि कब हमको प्राइवेट प्रोटेक्टेड पब्लिक को यूज करना है। इससे रिलेटेड मैंने ऑलरेडी पे वीडियो बना रखा है। ओके, तो यहाँ पर मैंने ये तीन सिंपली वेरिएबल को डिक्लेयर कर दिया हूँ। अब मुझे कंस्ट्रक्टर को डिक्लेयर करना है। अब ये भी कॉन्सेप्ट है कंस्ट्रक्टर होता क्या है नहीं हो, तो इसके बारे में ऑलरेडी इसमें मैंने प्रॉपर डिटेल पे वीडियो बना रखा है। ओके, तो यहाँ पर सिंपली आएंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से सिंपली आपको सोर्स पे आना है। ओके, सोर्स पे आने के बाद यहाँ से construct generate constructor using field. Okay, यहाँ पर फील्ड के आईडी नेम फीस इसी से जनरेट कर देगा ऑटोमेटिक इक्लिप्स हमारे लिए कंस्ट्रक्टर को जनरेट कर देगा। अब इस कंस्ट्रक्टर का मीनिंग क्या होगा कि, कि जब भी मैं इस स्टूडेंट को ऑब्जेक्ट को क्रिएट करूंगा तो वहां पर हमको आईडी नेम फीस ये तीन वेरिएबल को भी पास करना पड़ेगा। It means क्या होगा, जैसे हम ऑब्जेक्ट क्रिएट जब कर रहे हैं उसी समय में इस वैल्यू को भी हम पास करेंगे। यहाँ पर हमने रेस्ट्रिक्ट कर दिया क्यों कंस्ट्रक्टर को डिफाइन करके, क्योंकि जो हम यहाँ पर कंस्ट्रक्टर डिफाइन वो पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर है। It means क्योंकि जब भी ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा हमको ये वैल्यू को पास करना पड़ेगा, क्योंकि इस समय हमारे पास एक ही कंस्ट्रक्टर है। ओके, इसीलिए तो ये इसकी नॉर्मल सी थ्योरी थी। चलिए अब इसकी मेन ऑपरेशन के लिए हम परफॉर्म करवाते हैं। ओके, यहाँ पर न्यू पे आते हैं, क्लास पे आते हैं। ओके, और यहाँ से सिंपली देते हैं स्टूडेंट टेस्ट। ओके, इसका नाम मैं ये देता हूँ स्टूडेंट टेस्ट। ये क्लास क्रिएट कर दिया और उसके अंदर मैं मेन मेथड को सबसे पहले डिक्लेयर करूंगा, मैं लिखूंगा और यहाँ से इसको, और सबसे पहले प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर को मैं मिनिमाइज कर देता हूँ जिससे पूरे स्क्रीन पर केवल केवल कोड ही दिखाई दे। ओके, अब यहाँ से क्या करेंगे, LinkedHashSet को हम यूज करेंगे। ओके, जनरली यहाँ पर हम क्या पास पहले करते थे, इंटीजर, स्ट्रिंग, फ्लोट, डबल, इस तरह का हमको भी प्रिमिटिव डाटा टाइप को यूज करते थे, आई मीन रैपर क्लास को यूज करते थे। ओके, और यहाँ से मैं सिंपली आप क्या पास करूँगा, स्टूडेंट को यूज करूँगा। और देखिए स्टूडेंट कहाँ है, com dot Shyam dot L H S package से आ रहा है, जो कि मैंने यहाँ पे डिफाइन किया था। ओके, और इसका मैं रेफरेंस बिल्कुल नेम दे दूंगा, स्टूडेंट लिस्ट में रहेगा और इक्वल टू न्यू कर दूंगा और यहाँ से भी दूंगा LinkedHashSet, और ये हमारा हो गया। अब मीनिंग क्या हो गया इसका मतलब कि अब जो ये हमारा LinkedHashSet है अभी किस टाइप के डाटा को होल्ड करेगा, स्टूडेंट टाइप के डाटा को होल्ड करेगा। किसका, स्टूडेंट टाइप के डाटा को होल्ड करेगा। ओके, तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा कि स्टूडेंट की ऑब्जेक्ट को क्रिएट करूंगा और उसको यहाँ पर स्टोर कराऊंगा। कैसे, तो चलिए इसको दिखाता हूँ। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे आता हूँ स्टूडेंट एस वन, मैं इसका रेफरेंस वेरिएबल लेता हूँ इक्वल टू न्यू, और यहाँ से देखिए जैसे मैं लिखा स्टूडेंट, और मैं अब ऐसे अब क्रिएट करना चाहूँ तो ये एक्सेप्शन दे रहा है, एरर शो कर रहा है। क्यों, देखिए कह रहा है भाई अनडिफाइन है कंस्ट्रक्टर, क्योंकि यहाँ पर नॉन पैरामीटर आप कंस्ट्रक्टर नहीं पास कर पाते, क्योंकि आप जब स्टूडेंट क्लास में आओ तो यहाँ पर क्या है कि जैसे स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट क्रिएट हो तो ये तीन वेरिएबल उसे पास करना पड़ेगा, इसलिए रेस्ट्रिक्ट कर रहा है यहाँ पर। ओके, तो सबसे मुझे यहाँ पर आईडी पास करना पड़ेगा, देन हमको नेम पास करना पड़ेगा, और नेम को स्ट्रिंग टाइप है इसलिए यहाँ पर डबल में रहेगा, तो यहाँ पर सिंपली नेम दे दिया कॉमा, और इसके बाद हमको फीस को पास करना है। ओके, तो इस तरीके से हमारा स्टूडेंट का पहला ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया। मल्टीपल क्रिएट करना है तो इसी को हम कॉपी कर लेते हैं, कंट्रोल ऑल्ट डाउन एरो को हमको यूज करना है। ओके, तो ये हो जाएगा। और यहाँ से इसकी रेफरेंस वेरिएबल को हमको चेंज करना पड़ेगा, इसको एस टू, इसको एस थ्री करते हैं, और यहाँ से सिंपली मैं नेम दे देता हूँ, पंकज दे देता हूँ। ओके, और यहाँ से मैं अंजलि ले लेता हूँ, और यहाँ से सिंपली दे देता हूँ टू एंड थ्री, और इसकी भी कुछ वैल्यू को रैंडमली चेंज कर देते हैं बेसिकली। ओके, तो ये हमारा है तीन ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया, किसका, स्टूडेंट का टाइप का। ओके, अब हमको इस स्टूडेंट जो यहाँ पर क्रिएट है इसको इस पर्टिकुलर LinkedHashSet में ऐड करना है। तो कैसे ऐड करेंगे, तो सिंपली सी हमारे पास क्या है, स्टूडेंट रेफरेंस वेरिएबल है ये वाला, तो इसी वेरिएबल को यहाँ से लेंगे। ओके, इसके नीचे वाले लाइन में आते हैं, डॉट ऐड कर देंगे, और ऐड में आप किसको पास कर देंगे, इस रेफरेंस वेरिएबल को पास कर देंगे। और रेफरेंस वेरिएबल किस टाइप का है, ये किस टाइप का, स्टूडेंट टाइप का। ये डाटा भी किस टाइप का होल्ड कर रहा है, स्टूडेंट टाइप को कर रहा था। पहले हम यहाँ पे स्ट्रिंग टाइप था तो नॉर्मली हम डबल कोट में आते थे और पास कर देते, इंटीजर देता था तो सिंपली नंबर दे देते थे। लेकिन अब हमारा क्या है, स्टूडेंट टाइप है, इसलिए यहाँ पर हम स्टूडेंट की ऑब्जेक्ट को पास कर रहे हैं यहाँ से। ओके, इसलिए हमको कॉपी करते हैं, कंट्रोल ऑल्ट डाउन एरो को यूज करिए, और यहाँ सिंपली अब हमको S two and S three को पास कर दिए। तो इस तरीके से हमने तीन स्टूडेंट को क्रिएट किया और इन तीनों स्टूडेंटों को हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया इस पर्टिकुलर LinkedHashSet में। तो सक्सेसफुली हमारा ये तीनों स्टूडेंट ऐड हो गया इस पर्टिकुलर लिस्ट सेट में। ओके, तो यहाँ पर लिखते हैं सिस आउट कर देते हैं। ओके, और यहाँ पर सिंपली मैं देता हूँ स्टूडेंट लिस्ट को पास कर देता हूँ और देखता हूँ कि तीनों स्टूडेंट्स पर्टिकुलर हमारा LinkedHashSet में ऐड हुआ है कि नहीं हुआ। ओके, यहाँ से राइट क्लिक करता हूँ, रन एज आता हूँ, जावा में सिंपली हिट करूँगा तो यहाँ से देखिए तीन ऑब्जेक्ट क्रिएट हो चुका है। देखिए पहला, दूसरा, तीसरा। ओके, ये मल्टीपल बड़ा लाइन मारा है, इसको मैं एक फॉर ईच लूप से चलाकर दिखाता हूँ जिससे आपको प्रॉपर डिटेल आ जाए। फॉर ईच लेते हैं और यहाँ पर देखिए आप हमको पहले स्ट्रिंग इंटीजर देते, लेकिन अब हमको किस टाइप यहाँ पर डाटा डिक्लेयर करना है, स्टूडेंट टाइप, क्योंकि यहाँ पर किस टाइप डाटा को होल्ड कर रहा है, स्टूडेंट टाइप कर रहा है। ओके, तो यहाँ पर हमको दिया क्या देना पड़ेगा, स्टूडेंट देना पड़ेगा और एक वेरिएबल लेंगे एस टी डी, और यहाँ पर कौन सी वेरिएबल हम पास करते हैं, ये वाली, यहाँ वाली जो वेरिएबल है इसी वेरिएबल को यहाँ पर हम पास कर देते हैं। अब इसके बाद जितने भी स्टूडेंट होगा एक एक स्टूडेंट को इस लिस्ट से लेगा और उस पर्टिकुलर एस टी नाम के वेरिएबल में दे देगा। ओके, तो यहाँ लेंगे सिस्टम डॉट आउट डॉट और यहाँ पर लिखेंगे एस टी डी, और ये एस टी डी कहाँ है, यहाँ वाला ये एस टी डी पास हो गया इस जगह पे। एक इसमें बहुत सारे स्टूडेंट है, एक एक स्टूडेंट को उसको यहाँ पर लाएगा और यहाँ से देन हम इसको प्रिंट कराते जाएंगे। ओके, तो यहाँ से राइट क्लिक करते हैं एंड रन है जावा स्क्रीन पर आता हूँ और सिंपली हिट करता हूँ। तो यहाँ देखिए हमने तीन स्टूडेंट ऑब्जेक्ट क्रिएट किए, तो तीनों हमारा आ गया और यहाँ पर इसका देखिए यूनिक आईडी सबका डिफरेंट डिफरेंट है। ओके, लेकिन हमको इसके अंदर तो हमने डाटा क्या पास किया था, ये आईडी नेम फीस पास किया था, लेकिन वो डाटा हमको नहीं दिख रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये बाय डिफॉल्ट जो है ऑब्जेक्ट क्लास में टू स्ट्रिंग मेथड उसको कॉल कर रहा है। अब वो क्या करता है, ऑब्जेक्ट को रेफरेंस की जो आईडी होती है वो प्रिंट कर देता है, इसलिए यहाँ पर ऐसा दिख रहा है। तो इसको हमको चाहते हैं कि नहीं, हमको ये पर्टिकुलर चीज़ें देखना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, तो इसके दो तरीके हैं। पहला क्या है कि हम यहाँ पर इसी क्लास के अंदर हमें टू स्ट्रिंग मेथड को डिफाइन कर दे, तो जैसे ही वो कॉल होगा तो ये वाली टू स्ट्रिंग की मेथड को कॉल कर देगा और यहाँ से हर एक आईडी नेम फीस को हमको दिखा देगा। ओके, तो यहाँ से सिंपली नॉर्मल तरीका है, राइट क्लिक करिए, अगेन सोर्स पे आइए और यहाँ से देखिए जनरेट टू स्ट्रिंग लिखा है। ओके, इस पर क्लिक करेंगे और हमको यहाँ से जनरेट टू स्ट्रिंग कर दिया। तो जैसे ही आप किसी रेफरेंस को कॉल होगा, देखिए स्टूडेंट आएगा, देन इसके पास आईडी पास ये आईडी वाला वेरिएबल करेगा, देन नेम वाले वेरिएबल को कॉल कर देगा, एफ फीस वाले वेरिएबल को कॉल कर देगा और यहाँ पर ये पर्टिकुलर हमको पूरी पूरी इस स्ट्रक्चर में आउटपुट दिख जाएगा। ओके, कंट्रोल एस इसको सेव करता हूँ, मेन टेस्ट में आता हूँ और यहाँ से राइट क्लिक करता हूँ और अब देखिए सिंपली जादू क्या होता है। ये देखिए स्टूडेंट आईडी नेम फीस जो भी हमने यहाँ पे पास किए थे सेम एडजेक्टिव है ना। और ये देखिए किस स्ट्रक्चर में आ रहा है, ये कौन सी टू स्ट्रिंग मेथड कॉल हुआ है, ये वाली टू स्ट्रिंग मेथड कॉल हो गई, क्योंकि यहाँ पे देखिए स्टूडेंट आईडी वो वाला था ना सेम एडजेक्टिव, इसी फॉर्मेट हमारा प्रिंट हो रहा है। ओके, अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं तो चाह दूसरा एक तरीका क्या है कि आप यहाँ पर गेटर मेथड को यूज कर लिए सिंपली। ओके, तो यहाँ से सिंपली आता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ एंड यहाँ सोर्स पे आता हूँ एंड यहाँ से जनरेट गेटर सेटर है। ओके, अगर यहाँ से सिंपली हमको सेलेक्ट ऑल कर ले रहे हैं और हमको यहाँ चूज करना है कि आपको सेलेक्ट गेटर क्रिएट करना है या सेटर क्रिएट करना है। ओके, हम कह रहे हैं अभी टाइम के लिए दोनों ही क्रिएट कर दो। सिंपली यहाँ से जनरेट पे क्लिक कर दिया और यहाँ से क्या हो गया, गेटर सेटर मेथड को हमारा ये जनरेट कर देगा। ओके, तो यहाँ से गेटर सेटर जनरेट हो गया। अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, स्टूडी डॉट गेट आईडी कर सकते हैं। देखिए मेथड आने लग गया ना, ओके। और यहाँ से प्लस देते हैं, एक स्पेस दे देते हैं, यहाँ पर कॉमा देते हैं और यहाँ लिखते हैं S T D dot get name दे देंगे, प्लस देते हैं, स्पेस दे देते हैं और S T D dot get fees simply यहाँ देंगे। तो अब हमको ये इस तरीके से हमको ये आ जाएगा, ओके। और यहाँ से हमको एक प्लस ऑपरेटर को यूज करना पड़ेगा, तो ये एक्सेप्शन हमारा गायब हो जाएगा। अगर मैं राइट क्लिक करता हूँ, अब क्या देखेगा आपको दिखाता हूँ यहाँ से। तो यहाँ देखिए पहला हमारा क्या आईडी था, जीरो वन टू थ्री, ये वाला था हमारा आईडी, यहाँ पर आ गया श्याम, पंकज, अंजलि और जो भी हमारे यहाँ से था इस तरीके से हमारा आ गया। तो इस तरीके से हम कोई ऑब्जेक्ट को क्रिएट करके उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को हम क्या करते हैं, उस पर्टिकुलर कलेक्शन टाइप में स्टोर करा सकते हैं और उसकी ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं। अगर हमको इस तरह से कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म कराना हो, अब हमको जान केवल वही स्टूडेंट फाइंड करना जिसकी नेम एस से स्टार्ट हो, हमको केवल स्टूडेंट की जिसकी आईडी वन हो उसी को लेना हो, तो इस तरीके से हम बहुत सारे ऑपरेशन भी कर सकते हैं। आने वाले अपकमिंग वीडियो में आपको मोर डिटेल से और भी समझाऊंगा इन पर्टिकुलर ऑपरेशनों के बारे में।